चाहते हैं अपार्धन संपत्ति तो इस दिन से शुरू कर ले मा लक्ष्मी की पूजा, जाने विधी और शुब मुहूर्ट गार्मिक ग्रंथों के अनुसार दिवाली पर मा लक्ष्मी की पूजा अगर भगवान विष्णू के बगैर की जाती है तो पूजा का फल नहीं मिलता है देवी लक्ष्मी की पूजा का प्रारंब कार्तिक कृष्ण एकादशी के दिन से हो जाता है शास्त्रों में इस एकादशी को बहुत महत्वपून बताया गया है क्यूंकि यह चत्रमास की अंतिम एकदशी है देवी लक्ष्मी जिनका एक नाम रमा भी है उन्हें यह एकादशी सबसे अधिक प्रियव है इसलिए इस एकादशी का नाम रमा एकादशी है ऐसी माहियता है कि इस एक आदशी के पुर्णे से सुख हैश्वरे की प्राप्ती होती है इस वर्ष यह एक आदशी 24 अक्टूबर रविवार के दिन है पुराणों के अनुसार जो वेक्ती इस एक आदशी के दिन लक्ष्मी नारायन का ध्यान करते हुए वरत रखते हैं वे खुर्वजन्म के पापों से मुप्धो कर उत्तम लोग में जाने के अधिकारी बन जाते हैं इस वरत में तुल्ची की पूजा और भगवान विष्नु को तुल्ची पता अर्पित करने का बड़ा महत्व बताया गया है तो उन्हें भी पूनी मिलता है रमा एकादशी की कथा के अनुसार एक बार राजकुमार चंदरसेन अपने ससुराल गए जहां हर कोई एकादशी का वरत करता था ससुराल वालों के कहने पर इन्होंने भी ये वरत रखतो लिया लेकिन भूख प्यास सहन नहीं होने के कारण इनकी मृत्य हो गई लेकिन एकादशी के पुर्णे से इन्हें अपसराओं के साथ सुन्दर नगरी में रहने का अवसर मिला वहीं पति की मृत्यू से दुखी होकर इनकी पत्नी भगवान विश्नू की उपासना में लीन रहने लगी एक दिन चंदर सेन की पत्नी चंदर भागा को इस बात की जानकारी मिली की उनके पती को रमा इकादशी के पुर्णे से उतम नगरी में स्थान मिला है लेकिन पुर्णे की कमी से उन्हें जल्दी ही इस नगरी से जाना होगा चंद्र भागा ने रिशी वामदेव की सहायता से अपने पुणिये का कुछ भाग अपने पती को दे दिया और स्वय अंभी पती के पास पहुझ गई पूजा विधी इस एकादशी व्रत को जो लोग रखते हैं उन्हें सुबह लक्ष्मी नारायन की पूजा करनी चाहिए और भगवान विश्नु को तुलसी एवान देवी लक्ष्मी की लाल पुष्प से पूजा करनी चाहिए अगले दिन दवाद शीक ब्रह्मन को भुजन करवा कर स्वय अंभुजन करना चाहिए